नमस्कार, News World India देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ Kavendra Chauhan और वक्त हो चला है Uttarakhand के खास बुलेटिन का। तो चलिए रुक कर लेते हैं Uttarakhand की खास खबरों की ओर। इन दिनों Uttarakhand में लगातार बारिश का सिलसिला जारी है। ऐसे में पहाड़ी क्षेत्र हो या फिर मैदानी, लगातार ही बारिश अपना कहर दिखा रही है। हरिद्वार की विधानसभा ज्वालापुर में बारिश के बाद क्षेत्रीय विधायक सुरेश राठौर ने अपनी विधानसभा का प्रशासनिक अधिकारियों के साथ निरीक्षण किया, जिसमें विधायक ने अपनी विधानसभा में पड़ने वाले दर्जनों गांव के लोगों के हालचाल जाने और बारिश के कारण जहां जहां क्षति हुई है उन किसानों से मिलकर मुआयना किया और जल्द ही उनकी भरपाई करने का आश्वासन दिया। लगातार हो रही बारिश के चलते सामान्य जनजीवन प्रभावित होने लगा, तो वहीं ग्रामीण क्षेत्रों में बारिश के बाद जल निकासी की समुचित व्यवस्था न होने के कारण जल भराव की समस्या पैदा हो जाती है। ऐसे में विधायक ने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि जल्द ही ग्रामीणों की समस्या का समाधान किया जाए। तस्वीरों में आप देख सकते हैं, बारिश के कारण जगह जगह पानी भर जाने के बाद विधायक सुरेश राठौर ने इलाके का मुआयना किया, साथ ही लोगों को आश्वासन दिया है कि वो परेशान ना हो, उनकी समस्याओं का जल्द ही निस्तारण किया जाएगा। इसके साथ ही विधायक सुरेश राठौर ने लोगों से बातचीत की व उनकी समस्याओं को जानने की कोशिश की। इसके बाद विधायक ने अधिकारियों को तमाम निर्देश दिए हैं।
बाढ़ के कारण से जो जो हानि हुई थी उसका सर्वे आज हमने आ, लोक निर्माण विभाग, सिंचाई विभाग, उनके अधिशासी अभियंता, कृषि के लोग और राजस्व के लोग, लेखपाल गण, राजस्व के अधिकारी और जो अन्य अधिकारी गण थे उनको लाकर मौका मुआयना कराया। जहां जहां क्षति हुई थी विधानसभा ज्वालापुर में, उसको पूर्ति के लिए हमने तत्काल कहा कि जो राहत राशि देनी है किसानों को वो मुहैया करा दें और जहां जहां सड़कें टूटी हैं, पुल टूटे हैं, रास्ते अवरुद्ध हैं, उनको खोला जाए और निर्माण उनका करा जाए। जिस स्थान पर खड़े हैं हमने पैंतालीस करोड़ की लागत से यहाँ पर पुल की स्वीकृति के लिए दे रखा। तकनीकी छोटी मोटी कमियों के बाद उसको वो मैं समझता हूँ जल्दी यहाँ शुभारंभ कर दिया जाएगा और बहुत बड़ी उपलब्धि होगी। आज़ादी के बाद हम टांडा हसनगढ़ के लिए, गांजा से लेकर टांडा हसनगढ़ के लिए चार किलोमीटर की सड़क और एक बहुत बड़ा पुल दे रहे हैं। ये हमारे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि होगी।
खिलाड़ी वंदना कटारिया ने करो या मरो मुकाबले में शानदार प्रदर्शन करते हुए तीन गोल दागकर भारत को जीत दिलाने में महत्वपूर्ण रोल अदा किया। भारत और सभी देशवासियों को गौरवान्वित करने पर हरिद्वार के जिलाधिकारी रविशंकर और एस एस पी हरिद्वार सेंथिल अबुदई कृष्ण एस ने वंदना कटारिया के घर रोशनाबाद जाकर उनकी मां सोरन और अन्य परिजनों से मुलाकात कर बधाई दी। आज रोशनाबाद में वंदना कटारिया की जीत पर जिलाधिकारी सी रविशंकर और एस एस पी सेंथिल अबुदई कृष्णराज एस ने परिवार संग खुशियां बांट बांटी। आपको बता दें कि टोक्यो ओलंपिक में हैट्रिक लगाने वाली Uttarakhand की वंदना कटारिया का नाम इतिहास के पन्नों में दर्ज हो गया है। हरिद्वार की वंदना ने दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ मैच में एक के बाद एक तीन गोल कर टीम को जीत दिलाई है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं टोक्यो ओलंपिक में हॉकी खिलाड़ी वंदना कटारिया का घर है, जिसमें एस एस पी और तमाम अधिकारी पहुंचे व वंदना के परिजनों को बधाई दी। आपको बता दें कि वंदना कटारिया ने अपना नाम इतिहास के पन्नों में दर्ज करा लिया है। हरिद्वार की वंदना ने दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ मैच में एक के बाद एक तीन गोल दागे और टीम को जीत दिलाई है। ये उनके घर का दृश्य जो आप अभी अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जहां तमाम अधिकारी वंदना कटारिया के घर पहुंचे और उनके परिजनों को बधाई दी। आपको बता दें कि वंदना कटारिया ने सिर्फ Uttarakhand का ही नहीं बल्कि देश का नाम ऊंचा किया है। रुद्रपुर से काठगोदाम के बीच बनने वाला राष्ट्रीय राजमार्ग एक सौ नौ पिछले तीन सालों से खस्ता हाल हालत में है। आलम यह है कि तीन सालों से निर्माण कार्य ठप पड़ा है, जिस कारण आए दिन सड़क हादसे हो रहे हैं। हाईवे के अधूरे निर्माण के चलते जगह जगह हाईवे खस्ता हाल हो चुके हैं। बड़े बड़े गड्ढों के चलते हाईवे पर वाहनों का चलना मुश्किल हो गया है। लालकुआं से हल्द्वानी के बीच सबसे ज्यादा हाईवे बदहाली के दौर से गुजर रहे हैं, जहां अठारह किलोमीटर में पंद्रह डायवर्जन बनाए गए हैं, जबकि सोलह जगहों पर सड़क नाम की कोई चीज नहीं है। पांच सालों में मात्र चालीस प्रतिशत राष्ट्रीय राजमार्ग का निर्माण हो पाया है। कार्यदायी संस्था को दो हज़ार उन्नीस में हाईवे को जनता को समर्पित करना था, लेकिन छह साल बाद भी हाईवे का निर्माण नहीं हो सका है। तो हाईवे पर जो सड़क है उस सड़क की दुर्दशा आप देख सकते हैं अपनी टीवी स्क्रीन पर। जगह जगह गड्ढे बन चुके हैं, जिससे लोगों की जान पर भी कभी भी बन सकती है। छह साल बाद भी हाईवे का जो निर्माण कार्य है वो पूरा नहीं हो सका है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से इन सड़कों की अब हालत हो चुकी है। खस्ता हाल हालत में ये सड़कें नजर आती हैं, जिसके चलते लोगों को खासी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। आपको बता दें कि बीते छह सालों से हाईवे निर्माण का जो कार्य है वो लटका पड़ा है और ऐसे में सड़क पर जगह जगह गड्ढे हो चुके हैं और ऐसे में जब बारिश का मौसम है तो गड्ढों में पानी भरने की भी समस्या सामने आ रही है। आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरह से हाईवे पर जो सड़क है उसमें गड्ढे बनने के चलते लोगों को तमाम परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
लाल कुआं क्षेत्र के, तो उसमें लगातार बात चल रही है हमारी। और अभी आपने देखा होगा कि एक कॉरस्पॉन्डेंस हम लोगों ने किया है, खासकर तीन पानी से लेकर इसको आपका नरीमन पॉइंट तक उस भूमि के रोड के हस्तांतरण के लिए, तो उसमें एन एच ए आई से भी हम लोगों ने कॉरस्पॉन्डेंस किया है। अभी जितने भी गड्ढे वहाँ पे अभी आ, मंडी क्षेत्र में हैं, बन गए हैं, तो उन सबको हम भरवा रहे हैं, तो लेवलिंग करवा रहे हैं, तो एक्शन जो निर्माण खंड है उसमें काम कर रहे हैं।
वहीं हरिद्वार के बहादराबाद थाना क्षेत्र में बहादराबाद पुलिस की तरफ से जिलाधिकारी के आदेशानुसार कोविड उन्नीस की रोकथाम के लिए कांवड़ मेला प्रतिबंध, कोविड उन्नीस कर्फ्यू की देखरेख और चेकिंग की गई। चेकिंग के दौरान बीती रात बहादराबाद पुलिस की तरफ से खाती ढाबा पर हरिद्वार की तरफ से आते हुए चार लोगों को रोककर पूछताछ की गई तो उनकी तरफ से बताया गया कि वो बस से हरिद्वार आए थे और हरिद्वार से गंगाजल भरकर वापस जा रहे थे, जिस पर पुलिस ने उनको कोविड उन्नीस के तहत जारी दिशा निर्देश के बारे में बताया और पुलिस ने चारों व्यक्तियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। आपको बता दें कि कांवड़ मेला और इसको लेकर पुलिस ने पहले ही रोक लगा रखी है, जिसके बाद अगर कोई भी व्यक्ति बाकी राज्यों से, अन्य राज्यों से अगर Uttarakhand में प्रवेश करता है कांवड़ मेले को लेकर तो उस पर मुकदमा दर्ज किया जा रहा है। ऐसे में पुलिस ने देखरेख की और चेकिंग की, जिसमें पुलिस ने आपको बता दें कि चार लोगों पर मुकदमा दर्ज किया है। जो चार लोग गिरफ्तार बताए गए हैं जिन पर मुकदमा दर्ज हुआ है, उन्होंने बताया था कि वो बस से यहां आए थे और जल लेकर वापस लौट रहे थे, लेकिन पुलिस ने जब उनसे पूछताछ की तब उन्होंने तमाम जानकारियां दी कि वो जल लेकर वापस जा रहे थे, जिसके बाद पुलिस ने चारों युवकों पर मुकदमा दर्ज कर लिया है। लालकुआ में स्थापित जहरीली सेंचुरी पेपर मिल के प्रदूषण के खिलाफ अब नगर के व्यापारी भी लामबंद हो गए हैं। वहीं व्यापारियों के लिए जी का जंजाल बन चुके सेंचुरी पेपर मिल के ध्वनि वायु प्रदूषण के खिलाफ व्यापारियों ने बैठक कर आंदोलन करने की चेतावनी दी है। बता दे चलें कि लालकुआ में स्थापित सेंचुरी पेपर से निकलने वाले जहरीले ध्वनि वायु जल प्रदूषण से क्षेत्रवासी काफी परेशान हैं। प्रशासन भी इस पर कार्रवाई के नाम पर अपनी आंखें मूंदे बैठा है, जिसको लेकर क्षेत्रवासियों में भारी आक्रोश है। वहीं इधर लगातार हो रहे क्षेत्र में ध्वनि प्रदूषण के खिलाफ अब स्थानीय व्यापारियों ने भी मोर्चा खोल दिया है। इसी को लेकर आज नगर के वरिष्ठ व्यापारी इफ्तिखार अहमद के नेतृत्व में दर्जनों व्यापारियों ने बैठक कर आंदोलन की रणनीति तैयार की। वहीं व्यापारियों ने सेंचुरी पेपर मिल के ध्वनि प्रदूषण के खिलाफ जल्द से जल्द कार्रवाई की मांग प्रशासन से की है और कार्रवाई ना होने पर आंदोलन की धमकी दी है। तो आपको बता दें कि पेपर मिल से होने वाले प्रदूषण को लेकर आंदोलन करने की धमकी दी गई है।
ये मान के चलिए कान से तो सत्तर परसेंट आज सुन ही नहीं रहा है, इतनी कान से प्रॉब्लम हो रही है हमें। हम लगा लीजिए कोई हमें कहीं से आवाज़ मारता है, हमें आवाज़ ही नहीं आती है। कई बार हम बाइक से इधर से निकलते हैं, ये इसकी इतनी तेज़ स्पीड से आवाज़ आती है, हमें सामने वाली गाड़ी का भी हॉर्न सुनाई नहीं देता है। ये मान लीजिए बहुत ही ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है इस सेंचुरी पेपर मिल की वजह से। ये शौच जो है इसका ये बंद करा दीजिए आप इस तरीके से। ये बैठक जो है क्या कहते हैं इसी ही लिए हुई है कि ये जो आवाज़ आती है इससे हमें निजात पाई जाए। और ये जो इतनी गंदगी, इतनी बदबू फैक्ट्री की आ रही है, नालों पानी बहता आ रहा है, इतने लोग परेशान हैं, बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं लोग।
सेंचुरी पल्प एंड पेपर मिल है, इससे ध्वनि प्रदूषण इतना तेज बढ़ा हुआ है कि इससे अगर किसी को हमें कोई फ़ोन कर रहा है तो हम उस पर फ़ोन नहीं सुन सकते और हम अपने कानों की शक्ति लगभग पचास परसेंट हम खो चुके हैं। इसके साथ साथ वायु प्रदूषण इतनी तेज़ी से जहर बनके हमारे अंदर भर चुका है। अगर हम आज डॉक्टर के पास जाकर के अपना चेकअप कराएं तो उसमें अनेक बीमारियां हमारे शरीर के अंदर निकलेंगी।
धर्मनगरी हरिद्वार में उषा ब्रेको कंपनी की तरफ से संचालित मनसा देवी उड़न खटोला पिछले चार महीने से कोरोना संक्रमण आपदा काल के चलते बंद है। मनसा देवी उड़ान खटोला बंद होने के कारण आज हरिद्वार के व्यापारियों ने सड़कों पर उतरकर और मां मनसा देवी की मूर्ति और फोटो हाथ में लेकर शासन प्रशासन के खिलाफ जोरदार प्रदर्शन किया। वहीं व्यापारियों ने जनहित में मनसा देवी उड़न खटोला को जल्द खोले जाने की मांग की। भारी संख्या में हरिद्वार की सड़कों पर उतरे प्रांतीय उद्योग व्यापार मंडल के व्यापारियों ने इस दौरान शासन प्रशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और मनसा देवी उड़न खटोला जल्द खोले जाने की मांग की है। व्यापारियों का शासन प्रशासन के खिलाफ, ये आप टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि व्यापारियों का शासन प्रशासन के खिलाफ ये प्रदर्शन। आपको बता दें कि मनसा देवी उड़न खटोला जल्द खोले जाने की मांग को लेकर यहां व्यापारी वर्ग ने प्रदर्शन किया और अधिकारियों से इस पर कार्रवाई करने की बात कही है।
कंपनी ने हजारों लोगों को रोजगार दे रखा है क्षेत्र में, पूरे आपो रोड पे क्या, मोती बाजार में क्या, पूरे इस गली में क्या, मगर व्यापार बिल्कुल प्रभावित है। जो भी लड़ाई है शासन प्रशासन की वो चलती रहे कंपनी के साथ, मगर संचालन नहीं रुकना चाहिए। जब पूरा देश खुल चुका है, सब जगह की मॉल हॉल खुल चुके हैं, मतलब सब जगह खुल चुकी कंपनियां, तो ये इसको क्यों बंद कर रखा है? यहाँ क्यों रोजगार ठप कर रखा है? धार्मिक स्थल है माँ मनसा देवी, उसके हरिद्वार में आता है तो हर की पैड़ी जाता है, मनसा देवी जाता है, और यही यहाँ पे प्रभावित हो रहा है चार महीने से। हम देख रहे हैं, मार झेल रहे हैं, दो साल से व्यापारी हरिद्वार का मार झेल रहा है। हरिद्वार के साथ ही एक सौता सौतेला व्यवहार कर रही है सरकार, यहाँ का प्रशासन सौतेला व्यवहार कर रहा है। कोई राहत किसी तरह की नहीं दी जा रही व्यापारियों को, और सारा व्यापार चौपट है सारे पे। प्रसाद वाले भाई हमारे, ऑटो वाले भाई, हम लोग बिल्कुल दुकानें खुल नहीं रही है, घरों में चूल्हे जल नहीं रहे, कहाँ से लाएंगे? सरकार कोई राहत देने के लिए तैयार नहीं है हमारे को बिल्कुल भी। कैसे हमारा पालन पोषण होगा, बच्चों कैसे परिवार चलेगा? हम यही मांग कर रहे हैं और धरने पे जाने वाले हैं बहुत जल्दी।
मेरा ये कहना है शासन प्रशासन से कि हरिद्वार में हिंदू आस्था के प्रति हरिद्वार को कभी आप हर की पौड़ी बंद कर देते हैं, कभी आप बॉर्डर बंद कर देते हैं, कभी आप कहीं बंद कर देते हैं। ट्रॉली कब से बंद है? आप देखिए ट्रॉली कब से बंद है, समझे कि नहीं? चार महीने हो गए ट्रॉली को बंद है। विकलांग लोग आते हैं, वृद्ध जन आते हैं, जितने लोग आते हैं, कैसे जाएंगे हर की पौड़ी पे? आ, आप देखिए हर की पौड़ी नहाने के बाद सीधा आदमी मनसा देवी जाता है। विकलांग आदमी, वृद्ध आदमी कैसे जाएगा मनसा देवी? आपने क्यों बंद कर रखा है इसको? कारण क्या है बंद करने का? आपको जो भी शासन लड़ाई है उषा उड़न खटोले से, इनके प्रबंधक से, तो लड़ाई लड़ते रहिए आप, कम से कम ये खुल तो जाए। यात्रियों को परेशानी क्यों हो रही है इस बात की?
एम्स से जाने वाली सड़क एक बार फिर से जगह जगह धंस गई है।
रविवार को सड़क धंसने से एक ट्रक पलटने से बच गया। जानकारी मिलने के बाद विधानसभा अध्यक्ष प्रेमचंद अग्रवाल मौके पर पहुंचे। उन्होंने सड़क धंसने के मामले में पी डब्ल्यू डी के अधिकारियों को भी तलब कर लिया। मौके पर सड़क की हालत दिखाकर सवाल जवाब भी किए, लेकिन अधिकारियों के पास सड़क आखिर क्यों और कैसे धंस रही है इसके बारे में कोई सटीक जवाब नहीं मिला। विधानसभा अध्यक्ष ने अधिकारियों से मामले में जांच कर दोषियों के खिलाफ कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। चेतावनी भी दी कि अगर दोषियों पर अधिकारियों ने एक्शन नहीं लिया तो पी डब्ल्यू डी के अधिकारियों पर सरकार की गाज गिरेगी। तो आपको बता दें कि सड़क धंसने के चलते एक बड़ा हादसा होते होते टल गया। एम्स जाने वाली सड़क ये जो कि धंस गई, जिसके बाद ट्रक पलटने से बचा। और अब आपको बता दें कि पी डब्ल्यू डी के अधिकारियों को सीधे निर्देशित किया गया है, जो भी दोषी हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। अगर अधिकारी कार्रवाई नहीं करते तो उनके खिलाफ सरकार कार्रवाई करेगी।
देखिए, मुझे बड़े दुर्भाग्य के साथ कहना पड़ रहा है ये कि जब ये सड़क अपने एन एच से लगाकर और एम्स को कनेक्ट करती है जो ये रोड, इस रोड की शिकायत बनने के समय पर मैंने तीन बार अलग अलग टाइम पे मुख्यमंत्री कार्यालय में की, मुख्यमंत्री पोर्टल पर शिकायत की, लेकिन वही ढाक के तीन पात न तो विभाग ने सुनी और न सरकार ने सुनी। अब मेरा सवाल तब भी ये था कि यदि सड़क की आप लिपापोती करके इसे ठीक भी कर रहे हैं, क्योंकि ये सड़क बनने के अगले दिन उधड़नी शुरू हो गई थी, जगह जगह से धंसनी शुरू हुई थी, तब मैंने इसकी शिकायत की थी और आपके चैनल के माध्यम से तब भी मैंने आवाज़ उठाई थी। और तब मेरा केवल यही मांग थी कि उस ठेकेदार से एक रिकवरी की जाए, उन अधिकारियों से रिकवरी की जाए, क्योंकि सरकारी पैसे का दुरुपयोग है, जनता के टैक्स का ही पैसा है। और आज जबकि अभी बरसात मुझे लगता है रौद्र रूप में नहीं आई है, मानसून पूरा बरसना अभी आरंभ भी नहीं हुआ है, और आप ये देख सकते हैं कि ट्रक का क्या हाल है, शायद आपने दूसरी साइड से कवर किया होगा, और ये बहुत बड़ी एक दुर्घटना हो सकती थी। इसमें नमामि गंगे परियोजना और पी डब्ल्यू डी विभाग, ये दोनों दोषी हैं।
देखिए, बड़ा दुखद विषय है कि विभाग बिल्कुल लापरवाही पे मुझे लगता है आमादा है। ये बात तो ठीक है कि इस सड़क को देखते हुए मेरा आज मन बहुत दुखी है, और जिस तरह से ट्रक अभी धंसा है, भगवान का शुक्र भी कर रहा हूँ कि कोई बड़ा हादसा नहीं हुआ, ट्रक धंसने तक सीमित रह गया, किसी अनहोनी से बचे हम लोग। ऐसी घटना हो जाती तो मैं किसको अपना, मैं कैसे अपने आप को बचा पाता। नंबर बीस में रोड बनती है, अभी एक साल नहीं हुआ और जगह जगह ये जिस प्रकार से धंस रही है, ये बहाना कर रहे हैं कि साहब यहाँ पे जो है पाइपलाइन है, लेकिन मैं ये पूछ रहा हूँ कि इंजीनियर्स का मतलब क्या है? यदि पाइपलाइन थी तो सड़क कैसे बन गई, और बनी है तो उसकी व्यवस्था पहले से क्यों नहीं की? भाई मैं जानता हूँ ये पाइपलाइन है, आपको भी पता है पाइपलाइन है, और उसके बाद भी आपने सड़क के ऊपर लिपापोती कर दी। आगे देखिए, वो उसकी रिपोर्ट मुझे देंगे और उसके बाद जो भी कार्रवाई होनी चाहिए, यानी कि ये मान के चलिए कि यदि किसी भी अधिकारी की इसमें लिप्तता पाई जाएगी, अब ये ठेकेदार की होगी तो ये बताएंगे, इनकी होगी तो हम बताएंगे, और निश्चित रूप से कार्रवाई होगी।
तो वहीं गौर करने वाली बात यह है कि सड़क धंस गई और सड़क के धंसने के बाद ट्रक पलटते पलटते बचा है। इसके बाद अधिकारियों पर अब गाज गिरने की भी बात कही जा रही है। लेकिन ऐसे कई मामले जब लगातार देखे जाते हैं कि सड़क में या तो घटिया मटेरियल यूज किया गया होता है या फिर मानकों के अनुरूप काम नहीं किया गया होता है, तब ऐसे मामलात सामने आते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं लापरवाही तो की गई है, कोई ना कोई अधिकारी इसमें संलिप्त तो जरूर रहा है, जिससे लोगों की जान पर भी कई दफा बनाती है। और कई दफा हमने ऐसा देखा है कि ऐसे सड़क हादसों के चलते कई लोगों की मौत भी हो जाती है। तो सड़क पर इस तरीके से बड़े गड्ढे होना, जिसके चलते लोगों की जान के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। ऐसे में आपको बता दें कि यह मामला बेहद संगीन हो जाता है कि किस तरीके से पी डब्ल्यू डी के द्वारा सड़क जब बनवाई गई, इसके बाद सड़क पर इस तरह के गड्ढे हो जाना, जिसके चलते एक ट्रक सड़क पर धंस जाए, एक ट्रक का वजन भी अगर सड़क ना झेल सके तो उस सड़क से आप क्या उम्मीद रख सकते हैं। अगर आप की बड़ी गाड़ी आप लेकर यहां से निकलें तो ये सड़क कभी भी धंस सकती है। इस तरीके के मटेरियल का जब इस्तेमाल किया जाता है सड़क बनाने में तो क्या हालत होती है, आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। आपको बता दें इस खबर से संबंधित कि सड़क धंसने से एक ट्रक पलटने से बच गया है। जानकारी मिलने के बाद विधानसभा अध्यक्ष प्रेमचंद्र अग्रवाल यहां पहुंचे थे, वो मौके पर पहुंचे, उन्होंने सड़क धंसने के मामले का संज्ञान लिया और इसके साथ ही पी डब्ल्यू डी के अधिकारियों को तलब किया। मौके पर जब अधिकारी पहुंचे तो फिर उनसे बातचीत की गई। उनसे बातचीत में उन्होंने कहा कि जो भी इसमें दोषी है उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। अगर कार्रवाई नहीं नहीं की जाती है तो इस पर सरकार अपना संज्ञान लेगी और सरकार की गाज गिरना भी तय है। आपको बता दें, आपकी टीवी स्क्रीन पर विधानसभा अध्यक्ष प्रेमचंद्र अग्रवाल दिख रहे हैं, जिन्होंने अधिकारियों को तलब किया और उनसे कहा है कि इसमें दोषियों पर कार्रवाई की जाए, नहीं तो उन पर सरकार की गाज गिरेगी। वहीं देवप्रयाग विधानसभा क्षेत्र में इन दिनों तेंदुए की दस्तक से लोग डरे हुए हैं। हिंडोला खाल के दुरोगी गांव में एक हफ्ते पहले ही तेंदुए ने दो महिलाओं को अपना निवाला बनाया था। वहीं रात को भी कीर्तिनगर के चोपड़िया में तेंदुआ मकान की दूसरी मंजिल पर पहुंच गया। वहीं घर में घूम रहा तेंदुआ सी सी टी वी कैमरे में कैद हो गया। तेंदुए ने घर में मौजूद एक कुत्ते को अपना निवाला बना लिया। आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये सी सी टी वी फुटेज के नजारे हैं जिसमें तेंदुए ने एक कुत्ते को अपना निवाला बनाया है। तेंदुआ एक घर के अंदर पहुंच गया और तेंदुए की पूरी हरकत सी सी टी वी कैमरे में कैद हो गई। आपको बता दें कि ये दुरोगी गांव का पूरा मामला है जो कि हिंडोला खाल क्षेत्र में पड़ता है। एक हफ्ते पहले ही तेंदुए ने दो महिलाओं को अपना निवाला बनाया था। वहीं अब एक बार फिर ऐसा ही मामला देखने को मिल रहा है, जहां कीर्ति नगर के चौपड़िया में तेंदुआ मकान की दूसरी मंजिल तक पहुंच गया। वहीं घर में घूम रहा तेंदुआ सी सी टी वी कैमरे की जद में आ गया और उसकी हर हरकत सी सी टी वी कैमरे में कैद हो गई। आपको बता दें कि तेंदुए ने घर में मौजूद एक कुत्ते को अपना निवाला बना लिया। तो एक हफ्ते पहले तेंदुआ इसी तरीके से दो महिलाओं को पर हमला कर चुका है, जिसके बाद अब एक बार फिर तेंदुआ मकान की दूसरी मंजिल तक पहुंच गया और पूरी हरकत उसकी सी सी टी वी कैमरे में कैद हो गई। आपको बता दें कि मकान में रह रहे लोगों ने बताया कि जब तेंदुआ घर में घुसा तो कमरे का दरवाजा बंद था। रात होने की वजह से सभी लोग कमरों में सो रहे थे, इसलिए तेंदुए ने घर के बाहर बंधे हुए कुत्ते को अपना निवाला बना लिया। आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं, यह वही घर है जहां तेंदुआ पहुंचा और यहां इस घर में लगे सी सी टी वी कैमरे की वो जद में आ गया, जिसके बाद उसकी हर हरकत सी सी टी वी कैमरे में कैद हो गई। आपको बता दें कि घर का दरवाजा लगा हुआ था और घर के तमाम सदस्य अंदर सो रहे थे, लेकिन घर के बाहर बंधा कुत्ता तेंदुए की नजर में आ गया और उसको तेंदुए ने अपना निवाला बना लिया। Uttarakhand में दो हज़ार बाईस में विधानसभा चुनाव होने हैं। विधानसभा चुनाव की तारीखें नजदीक आते देख सब राजनीतिक दल एक दूसरे पर अटैक करने की कवायद में जुट गए हैं। पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने बीजेपी सरकार पर निशाना साधा है। निशाना टोपी के नाम पर साधा गया है। Uttarakhand के पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत पिछले कई दिनों से सोशल मीडिया पर लगातार एक के बाद एक पोस्ट डाल रहे हैं और पोस्ट में वो बता रहे हैं कि बीजेपी के नेता मुझे बदनाम कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि बीजेपी के नेताओं ने मुझ पर आरोप लगाया है कि दो हज़ार सत्रह में मैंने जुम्मे की नमाज के दिन छुट्टी की थी, जबकि मैंने करवा चौथ और छठ पूजा पर भी छुट्टी दी थी। दूसरी तरफ बीजेपी के नेता जुम्मे की नमाज के लिए मेरे तरफ से दी गई जो छुट्टी की बात कर रहे हैं वो सफेद झूठ है। उसके बाद हरीश रावत ने एक और सोशल मीडिया पर पोस्ट डाला जिसमें उन्होंने बीजेपी के वरिष्ठ नेताओं के सर पर गोल टोपी पहने हुए दिखाया है और उन्होंने सवाल किया कि क्या जो टोपी उन्होंने पहनी है वो सही है। तो आपको बता दें कि पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने बीजेपी पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि जिस तरीके से बीजेपी लगातार उन पर सोशल मीडिया के जरिए हमले कर रही है और यह बताने की कोशिश कर रही है कि जुम्मे की नमाज के दिन उन्होंने छुट्टी दी थी, लेकिन इस बात को लेकर हरीश रावत ने बिल्कुल स्पष्ट किया है कि उन्होंने जुम्मे की नमाज ही नहीं छठ पूजा पर भी छुट्टी का ऐलान किया था। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि जो वो बात कह रहे हैं कि उन्होंने छुट्टी ली थी वो सरासर झूठ है। इसके साथ ही उन्होंने टोपी को लेकर उन्होंने तंज कसा है बीजेपी पर। उन्होंने कहा है कि जो टोपी बीजेपी के नेताओं ने लगाई है क्या वो ठीक है।
आप ये मान रहे हैं कि औरों के सर पर सही है टोपी? उसमें तो अटल बिहारी जी भी हैं, राजनाथ सिंह जी भी हैं, दूसरे उनके दूसरे नेतागण भी हैं, और यदि कहें तब तो कुछ और भी हमारे पास उनके नेतागणों के और उनके सबके फोटोज हैं, और वो भी हम जारी कर देते हैं, वो भी जारी कर देते हैं। हमने हमने भाजपा को एक चेतावनी देनी थी कि तुम ये टोपी का खेल बंद करो, झूठ का खेल बंद करो, और क्योंकि ये दुधारी तलवार है, यदि तुम हमारे खिलाफ इस्तेमाल करोगे तो तुम्हारी छवि भी, यदि यही छवि है, नहीं तो मैं समझता हूँ उनके नेताओं ने अटल जी से लेकर के आडवाणी जी तक सब ने, ये उनकी महानता का प्रतीक था कि उन्होंने आ, दूसरे के दिए हुई टोपी का आदर किया, सम्मान किया, उसको अपने सर पर धारण किया। हमने भी आदर किया, हमने भी सम्मान किया। हम पहने तो टोपी जो है गलत, और भाजपा के नेता पहने तो उससे राष्ट्रीय एकता झलकती है। तो ये ये जो दोहरा मापदंड है भाजपा का, वो गलत है।
देखिए, वो झूठ बोलने के आदी हैं। पहले भी उनकी सरकारें आई, तब उन्होंने क्यों नहीं किया, और अब उनकी सरकार ही आने वाली नहीं है, इसलिए वो मुंगेरी लाल के हसीन सपने झूठ बोलने के आदी हैं। अभी मैं आपको ये सामने उनके झूठ का पर्दाफाश करता हूं। कल ही हरीश रावत जी ने कहा है कि मोदी जी ने गोल टोपी लगाई है, कहा है कि नहीं कहा है? मैं आपके सामने प्रूफ लेकर आया हूं कि दो हज़ार सोलह में भी इन्होंने ये झूठ बोलने का प्रयास किया था और वो फेक न्यूज है। ये स्वयं तो सब कुछ करते हैं, कभी कलमा पढ़ते हैं, कभी टोपी लगाते हैं और जनेऊ कोट पर लगा करके घूमते हैं और झूठे आरोप लगाते हैं। मैं आपके सामने दोनों चित्र रख रहा हूं, किस प्रकार से टेक्नोलॉजी का यूज करके इन्होंने फेक फोटो प्रचारित किया है। मोदी जी का जो असली फोटो है गले मिलते हुए वो ये है, और हरीश रावत जी ने उस पर टोपी लगा करके ये जारी किया है। ये दो हज़ार सोलह में भी कोशिश हुई, कल फिर उन्होंने ये झूठ बोल करके ये बताया है कि उनकी झूठ बोलने की आदत जाएगी नहीं, चोर चोरी से जाएगा, हेराफेरी से नहीं जाएगा।
फिलहाल के लिए Uttarakhand के इस खास बुलेटिन में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद।